नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका MINE CRYPTO में। दोस्तों कुछ इम्पोर्टेंट अपडेट्स है, उसके बारे में आज चर्चा करेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों एक ही रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को एक लाइक कर देना। तो बिना देरी किए हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अपडेट निकल के आती है दोस्तों C B D C network की तरफ से। दोस्तों जो C B D C में के वाई सी आने वाली है, मतलब ऑलरेडी आ चुकी है, सबको मिली नहीं है वो के वाई सी का स्लॉट सबको नहीं मिला है, बट उन्होंने यहाँ पे मेंशन किया है if you receive K Y C invitation, मतलब आपको के वाई सी का इनविटेशन मिला है। अगर नहीं मिला है तो आप चेक करो, click the menu function K Y C verification. आपको क्या करना है, यहाँ पे अपर साइड में जो अपना प्रोफाइल का लोगो है येलो कलर में, उस पर आपको क्लिक करना है। अगर आपको के वाई सी आती है तो इसी के बीच में आपको के वाई सी का ऑप्शन मिल जाएगा। मेरे को भी नहीं आई है अभी के वाई सी, अगर आती है तो मैं भी आपको बता दूंगा के वाई सी का ऑप्शन कहाँ आता है और के वाई सी कैसे करते हैं, बट मुझे भी अभी ऑप्शन नहीं आया है। आप में से किसी को आया होगा तो कमेंट करके ज़रूर बता देना। जिसको भी के वाई सी का स्लॉट रिसीव नहीं हुआ है, इनविटेशन नहीं आया है, उसको छब्बीस मई तक वेट करने को कहा है। छब्बीस मई को शायद सबके लिए के वाई सी ओपन कर दी जाएगी। हमारी जो नेक्स्ट अपडेट है दोस्तों वो CAKECORE की तरफ से है। अगर CAKECORE में कोई माइनिंग नहीं कर रहा है, उसके एयर ड्रॉप में पार्टिसिपेट नहीं किया है, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, प्लीज़ जाके ज्वाइन करना, जल्दी ये लिस्ट होने वाला है। और CAKECORE की जो एन एफ टी लॉन्च की है दोस्तों, उसको कोई भी बाय नहीं करेगा, हम लोग फ्री में माइनिंग करेंगे, तो फ्री का ही सोचना है। CAKECORE की जो इम्पोर्टेंट अपडेट्स है उसके बारे में मैं आपको बताना चाहता हूँ। ये जो एक फेक अकाउंट है, उनके ही नाम से कोई इनका जो फेक अकाउंट चला रहा है, मतलब देखो इसका जो लिखा है CAKECORE official support team. वैसे देखा जाए तो CAKECORE का एक ही अकाउंट है, दूसरा कोई भी नहीं है, ऑफिशियल टीम का नहीं है, दूसरा कुछ भी नहीं है, बस इनका जो है ये वाला एक ही अकाउंट है। बट इनके नाम से दूसरा कोई फेक अकाउंट चला रहा है। और वो लोग है ना क्या करते हैं, आपसे के वाई सी करने के लिए या भी कुछ भी अपडेट करने के लिए प्राइवेट की या फिर जो भी अपने पास्ट फ्रेज होते हैं वो हमसे मांगते, आपको किसी को भी नहीं देना है। और है ना ये जो मेटामास्क होता है, कोई भी एक्सचेंज होता है, जो भी प्रोजेक्ट होता है माइनिंग का वगैरह, वॉलेट वगैरह, कोई भी आपसे आपके की पासवर्ड कुछ भी नहीं मांगेगा। अगर कुछ इश्यू होता है तो उनके साइड से होता है, हमारे साइड से होता है तो वो गलती होती है। अगर उनका इश्यू है तो वो लोग सॉल्व करेंगे, हमारी गलती हमको सॉल्व करनी है। दूसरे किसी के भी हाथ में अपना जो सुधारने का है, कुछ भी अपडेट करने का है, वॉलेट बनाने का है या फिर कुछ पासवर्ड भूल गए, किसी के भी हाथ में मत देना। और जो भी मांगता है वो फ्रॉड करेगा, आपका सारा फंड लेके भाग जाएगा। तो ये ध्यान रखना है, ऐसा कुछ भी नहीं करना है और किसी में भी इन्वेस्टमेंट तो नहीं करना है। अगर आप करना चाहते हो तो खुद के रिस्क पे करो और यूट्यूब पे, इंटरनेट पे थोड़ा अपना रिसर्च करो, परफेक्ट लगता है तो आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। अदरवाइज़ कोई नया प्रोजेक्ट आता है, आते ही तुरंत प्री सेल लॉन्च करता है, तो आपको उसमें पार्ट नहीं लेना है। हमको पता नहीं होता है वो रियल है, कुछ भी उसकी जेन्युइनिटी हमको नहीं पता होती है, तो उसमें हमको पार्ट नहीं लेना है। और CakeCore में अगर आपका अकाउंट दस दिन पुराना हो चुका है तो आप के वाई सी के लिए अप्लाई कर सकते हो। CakeCore में फ़िलहाल के लिए इतनी अपडेट थी। नेक्स्ट अपडेट निकल के आती है Sidra bank की तरफ से। आप सबको पता ही होगा Sidra bank में के वाई सी आ गई है। अगर किसी ने के वाई सी नहीं की है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, लिंक पे क्लिक करके आप इस वेबसाइट पे आ जाओगे। आपको कुछ नहीं, अपना जो ईमेल आईडी है और पासवर्ड है इस बॉक्स में एंटर करना है और लॉगिन कर देना है। लॉगिन करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। आपने अगर अपना प्रोफाइल फ़ोटो सेट नहीं किया है तो आपको लाइव कैमरा से सेट करना है। आपको अपना जो एडिट किया हुआ फ़ोटो है, कोई भी ऐसा फ़ोटो मत डालना, जो अपना लाइव है वही फ़ोटो डालना। जो आपकी डिटेल यहाँ पे दिखाएगा, आपका user name, first name, last name, country वगैरह जो भी दिखाएगा, एक बार चेक कर लेना कि वो सही है। अगर सही नहीं है तो आप इधर फिर से अपना रीसेट कर सकते हो। रीसेट करने के बाद आपको क्या करना है, ये जो थ्री लाइन है ऊपर उस पर आपको क्लिक करना है और के वाई सी डॉक्यूमेंट पे आपको क्लिक करना है। के वाई सी डॉक्यूमेंट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। मैंने यहाँ पे ऑलरेडी के वाई सी के लिए अप्लाई कर दिया है, बट मेरा अभी भी कंप्लीट नहीं हुआ है। ये जो के वाई सी है ये मैन्युअली नहीं कर रहे, इन्होंने ये जो के वाई सी का है अपना ए आई को ट्रेन कर ले, वो ए आई अभी भी स्लो काम कर रहा है। बहुत लोगों का कंप्लीट नहीं हुआ है। जो स्टार्टिंग में किया है लोगों ने, जितने लोगों ने स्टार्टिंग में ही किया था उनका हो गया, जो लेट किए उनके लिए ट्रैफिक बहुत बढ़ गया। और इनका जो ए आई है अभी ट्रेनिंग में है, तो ये इतना ट्रैफिक, इतना लोड हैंडल नहीं कर पा रहा है। तो अभी भी बहुत लोगों का के वाई सी पेंडिंग में है। बट आपको क्या करना है दोस्तों, आपके सामने ये जो ऐड न्यू डॉक्यूमेंट है ऐसा ऑप्शन आ जाएगा, उस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे अपनी डिटेल्स फिल करनी है, जैसे अपना डॉक्यूमेंट होता है, जिस डॉक्यूमेंट से आप करना चाहते हो वो डॉक्यूमेंट यहाँ पे एंटर करना। यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा आपको, चार ऑप्शन मिलेंगे टोटल। मैंने दो ऑप्शन को अप्लाई किया है, अभी दो ऑप्शन बचते हैं। एक है पासपोर्ट का, दूसरा है ड्राइविंग लाइसेंस का, तीसरा होता है पर्सनल आईडी का और चौथा होता है अदर्स का। आप लोग क्या करना है, आधार कार्ड या पैन कार्ड से करना चाहते हो, जिसके पास ड्राइविंग लाइसेंस है वो ड्राइविंग लाइसेंस से करे, बट जो आधार कार्ड पैन कार्ड से करना चाहता है वो अदर्स पे क्लिक करे। अदर्स पे क्लिक करने के बाद दोस्तों जो भी आपने डॉक्यूमेंट सिलेक्ट किया है उसका लैंग्वेज यहाँ पे सिलेक्ट करना पड़ेगा। मोस्टली इंग्लिश सिलेक्ट करो, हिंदी में है तो हिंदी सिलेक्ट करो। और ये जो डॉक्यूमेंट कंट्री है इसमें आपको इंडिया लिखना है। अगर आप इंडिया से हो, बांग्लादेश से हो, पाकिस्तान से हो, जिससे भी हो गए, आपको अपना कंट्री यहाँ पे फिल करना है। और एक बात बता दूं दोस्तों, ये जो रेड रेड स्टार दिख रहे हैं ना, ये इम्पोर्टेंट होता है। अगर इसको स्किप किया तो आपका के वाई सी एक्सेप्ट ही नहीं होगा। और ऊपर का तीनों ऑप्शन फिल करने के बाद दोस्तों आपने जो भी डॉक्यूमेंट सिलेक्ट किया है उसका फ्रंट साइड का इमेज देना है और जो नीचे है उसमें बैक साइड का इमेज देना है। और ध्यान देना है आपने अपना फ़ोटो सिलेक्ट करने के बाद क्रॉप करना है। जो कॉर्नर टू कॉर्नर होता है वो कॉर्नर टू कॉर्नर मैच करके ही आपको अपना फ़ोटो अपलोड करना है। इतना सब होने के बाद दोस्तों आप के वाई सी के लिए अप्लाई कर सकते हो। फिर आपके सामने भी ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। मुझे दोस्तों चौबीस घंटे हो चुके हैं के वाई सी अप्लाई करके, बट अभी भी मेरा के वाई सी कंप्लीट नहीं हुआ है। अगर कंप्लीट होता है तो आपको मैं ज़रूर इन्फॉर्म करूँगा। जिसने भी के वाई सी नहीं की है तुरंत जाके के वाई सी के लिए अप्लाई कर देना। लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और टेलीग्राम पे भी मिल जाएगा मेरे। हमारी जो लास्ट अपडेट निकल के आती है दोस्तों Bitcoin hunter की तरफ से, इन्होंने जो बोला था इनका जो बैनर है वो बिटमार्ट पे आ जाएगा। तो बिटमार्ट पे यहाँ पे देख सकते हो इनका बैनर भी आ चुका है। बस हमको अभी कल तक वेट करना है, हम इसको बाय कर सकेंगे। और तीन तारीख से इनका ट्रेडिंग स्टार्ट होने वाला है। इनका डेट वगैरह सब कुछ दिया है, विड्रॉल का दिया है, ट्रेडिंग का दिया है, डिपॉजिट का दिया है, सब कुछ यहाँ पे इनका टाइमिंग दिया है। और बिटमार्ट पे इनका जो बैनर है वो ऐड हो चुका है। मैं आपको बिटमार्ट पे भी दिखा देता हूँ इनका बैनर ऐड हो चुका है या नहीं, या इन्होंने स्क्रीनशॉट भी शेयर किया है, बट मैं आपको बिटमार्ट पे दिखा देता हूँ। बिटमार्ट पे आने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, ऊपर जो दिख रहा है ये जो बैनर्स है ये अपने आप स्लाइड होते रहेंगे, बट आपको B T H का बैनर देखना है या ऐसे स्लाइड करोगे तो इनका B T H का बैनर आपको दिखाई देगा। ये देख सकते हो B T H का बैनर है, इस पर आप क्लिक करोगे तो जो डाटा वहाँ पे उन्होंने स्क्रीनशॉट में शेयर किया था वही डाटा आपको यहाँ पे भी मिलेगा। देख सकते हो ये जो डेट वगैरह है सारा का सारा वैसे ही आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो अगर आपके पास B T H के टोकन नहीं है या फिर माइन की वे बहुत ही कम है, बहुत लोगों के साथ ऐसे हुआ है उनका अकाउंट लॉक हो चुका और उनकी माइनिंग स्टॉप हो चुकी है, उन्होंने कुछ किया भी नहीं अपना अकाउंट रिकवर करने के लिए। तो अगर आप बाय करना चाहते हो तो बाय कर सकते हो, बट आप अपने रिस्क पे बाय करना। अगर बाय कैसे करना है ये आपको जानना है तो ये लिस्ट होने के बाद मैं इसके ऊपर भी वीडियो बना दूंगा। लिस्टिंग का प्राइस क्या होगा, बाय कैसे करना है, कितना टोकन हमको मिनिमम लेना पड़ेगा, ये सब कुछ आपको मैं बता दूंगा। तो ये तीन तारीख को हमारे लिए अवेलेबल हो जाएगा। तो देखते हैं कितने प्राइस पे लिस्ट होता है। इन फ्यूचर इसकी जो डिमांड है सप्लाई के ऊपर देखेंगे तो बहुत अच्छी रहने वाली है और इसका प्राइस भी बहुत अच्छा जाने वाला है। इसलिए मैं भी इस टोकन को लॉन्ग टाइम के लिए बाय करके रखूँगा, होल्ड करूँगा इस टोकन को। अगर आप करना चाहते हैं तो खुद के रिस्क पे करो, मैं आपको सजेस्ट नहीं करूँगा कि आप टोकन बाय ही करो और मेरे कहने पे बाय करो, ये मैं बिल्कुल नहीं करूँगा। अगर आपके पास किसी वॉलेट में या किसी एक्सचेंज में कुछ भी ऐसा फंड पड़ा है वो कुछ काम का नहीं है, तो उसको आप यहाँ पे डिपॉजिट करके B T H buy कर सकते हो। बाइंग का और सेलिंग का क्या प्रोसेस होगा उसके लिए मैं आगे वीडियो बना दूंगा। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही था। अगर वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और दोस्तों डिस्क्रिप्शन में आपको और भी प्रोजेक्ट मिलेंगे माइनिंग के, एयर ड्रॉप है, माइनिंग है, सब कुछ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा जो इसी साल लिस्ट होने वाले हैं और अपने को अच्छा खासा प्रॉफिट दे जाएंगे। उसको भी आप ज़रूर से ज़रूर ज्वाइन करना। कुछ भी डाउट हो तो कमेंट करके ज़रूर पूछना, मैं ट्राई करूँगा आपका प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो। फिलहाल के लिए दोस्तों इतना ही था, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and keep mining. Thank you.